दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं Anurag Chaudhari. दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट यानी पाश्चात्य राजनीतिक चिंतन का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक थामस हॉब्स, जीवन, परिस्थितियां और हॉब्स के विचारों पर प्रभाव, अर्थात हॉब्स के विचारों पर किन विचारों, कारकों तथा परिस्थितियों का प्रभाव पड़ा। दोस्तों हॉब्स की पहचान एक समझौतावादी विचारक के रूप में है, जिसने कुछ पूर्ववर्ती विचारकों जैसे सोफिस्ट, एक्विनास तथा मिल्टन, सैमुअल प्यूफेंडार्ड, ग्रोसियस आदि विचारकों की भांति माना कि राज्य व्यक्तियों के बीच समझौते का परिणाम है, लेकिन हॉब्स ने बहुत ही निश्चित तथा व्यवस्थित ढंग से राज्य के उत्पत्ति के संविदा सिद्धांत का प्रतिपादन किया। आगे हम हॉब्स के उत्पत्ति के संबंध में उसके समझौतावादी सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। आज के वीडियो में आइए देखते हैं हॉब्स पर किन कारकों, विचारों और परिस्थितियों का प्रभाव पड़ा था। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। दोस्तों हॉब्स, लॉक और रूसो को प्रमुख समझौतावादी विचारक माना जाता है। जो भी हमारे राजनीति विज्ञान के छात्र हैं या विद्यार्थी हैं वो जानते हैं कि समझौतावादी विचार जो कि सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में बहुत ही महत्वपूर्ण हुआ और बहुत ही प्रसिद्ध हुआ, उसमें तीन विचारकों का नाम हॉब्स, लॉक और रूसो का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। शताब्दियों से राज्य की उत्पत्ति के संबंध में अनुबंधवादी सिद्धांत या समझौतावादी सिद्धांत की धारणा, धारणा को मान्यता दी जाती रही है, लेकिन व्यवस्थित ढंग से इस सिद्धांत का प्रतिपादन सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में थामस हॉब्स, जॉन लॉक और रूसो ने किया था। आज हम थामस हॉब्स के जीवन, परिस्थितियां, उसके जो प्रमुख रचनाएं हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों थामस हॉब्स का जन्म ब्रिटेन के मैलमसबरी में 1588 में और उसकी मृत्यु सोलह सौ उन्यासी में इक्यानवे वर्ष की अवस्था में हुई थी। उसके जन्म के समय आर्मेडा का युद्ध हुआ था और ब्रिटेन में सभी जगह भय और आतंक का वातावरण था। हॉब्स ने अपनी रचना में कहा है कि आर्मेडा के वर्ष उसकी जननी ने दो जुड़वाओं को जन्म दिया, उसे तथा भय को। अर्थात जो वो युद्ध हुआ था उस समय ब्रिटेन में स्थिति बहुत ही भयावह थी, हर तरफ भय और आतंक का वातावरण था। इसीलिए हॉब्स ने अपनी रचना में लिखा है कि आर्मेडा के वर्ष उसकी जननी ने दो जुड़वाओं को जन्म दिया, उसे और भय को। हॉब्स चूंकि एक पादरी का पुत्र था, इस कारण उसे बाइबिल का गहन अध्ययन था, लेकिन धर्म के प्रति उसका लगाव प्रारंभ से ही कम था। उसकी दृष्टि वैज्ञानिक थी और उसने वैज्ञानिक दृष्टिकोण से चीज़ों को सीखने और सोचने का प्रयास किया, इसलिए धर्म के प्रति उसका लगाव बहुत ही कम था। दोस्तों आइए देखते हैं थामस हॉब्स की प्रमुख मुख्य या जो प्रमुख रचनाएं हैं राजनीति विचारकों या राजनीति विज्ञान के दृष्टिकोण से, वो कौन-कौन सी हैं। तो हॉब्स की पहली रचना है डी सीवे। डी सीवे में उसने संप्रभुता की परिभाषा दी है और संप्रभुता को उसने जस्टिफाई करने का प्रयास किया है। दूसरी महत्वपूर्ण रचना है डी कार्पोरे। इसमें प्रकृति और जनता को संप्रभु का विरोध क्यों नहीं करना चाहिए, इसके बारे में उसने विचार दिया है। तीसरी महत्वपूर्ण रचना जिसके साथ हॉब्स का नाम प्रमुखता से लिया जाता है वो है लेवायथन, जो कि सोलह सौ इक्यावन में प्रकाशित हुई। इसमें उसने निरंकुशतावादी राजतंत्र का समर्थन किया और ये माना कि राज्य में राज्य की स्थिरता के लिए एक निरंकुश राजतंत्र की आवश्यकता होती है। इस ग्रंथ के बारे में कई प्रश्न भी पूछे जाते हैं, जैसे एक प्रश्न ये पूछा जाता है कि लेवायथन की रचना हॉब्स ने कहाँ पर की थी। आप कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताइएगा। और एक हिंट है थोड़ा सा मैं बता दे रहा हूँ कि इंग्लैंड से निर्वासन के बाद ये कहाँ पर इसने कहीं और लेवायथन ग्रंथ की रचना की थी। चौथा महत्वपूर्ण ग्रंथ इसका है एलिमेंट ऑफ लॉ। इसमें हॉब्स ने विधि की व्याख्या और उसके प्रकार के बारे में बताया है। पांचवी महत्वपूर्ण पुस्तक है a dialogue on the civil war, जिसमें उसने ब्रिटेन के गृह युद्ध पर चर्चा की है। अब आइए देखते हैं दोस्तों हॉब्स के विचारों पर किन किन विचारकों, कारकों, परिस्थितियों का प्रभाव पड़ा। तो सबसे पहले देखेंगे हॉब्स के विचार विचारों पर भौतिकी व यांत्रिकी का गहरा प्रभाव था। भौतिकी और यांत्रिकी यानी फिजिक्स एंड मैकेनिक्स दोनों का गहरा प्रभाव था हॉब्स के विचारों पर। और गैलीलियो का जो गति का सिद्धांत था इस शताब्दी की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि थी, जो सोलहवीं शताब्दी थी उसकी सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि थी गैलीलियो की जो गति विषयक सिद्धांत है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो शताब्दी थी विज्ञान के क्षेत्र में, यह शताब्दी गणित, ज्यामिति, भौतिकी और यांत्रिकी की शताब्दी कही जाती है, जिस युग में हॉब्स का प्रादुर्भाव हुआ था। तो हॉब्स के विचारों पे सबसे पहला प्रभाव भौतिकी और यांत्रिकी का पड़ा था और गैलीलियो के गति के सिद्धांत से वो काफ़ी प्रभावित था। हॉब्स इसी कारण मानता है कि गति ब्रह्मांड का अंतिम सत्य है और प्रत्येक वस्तु जो विद्यमान है वह पदार्थ या पिंड है, अर्थात कणों से मिलकर बना है और यह कण या पदार्थ हमेशा गति में रहती है। इसके अलावा हॉब्स महान वैज्ञानिक केपलर और डेकार्टे के पद्धति से बहुत प्रभावित रहा था। और जो मार्क ये जो हॉब्स के विचार हैं, इसके विचारों को वैज्ञानिक भौतिकवाद कहा जाता है, साइंटिफिक मटेरियलिज्म कहा जाता है हॉब्स के विचारों को, क्योंकि उसने सभी चीज़ों के मूल में भौतिक पदार्थ को माना है और उसकी वैज्ञानिक ढंग से तर्कपूर्ण विवेचना की है, इस कारण उसको वैज्ञानिक भौतिकवाद कहा जाता है। और इतना ही नहीं, उसने मनोविज्ञान और राजनीति के क्षेत्र में भी इसी वैज्ञानिक भौतिकवाद का जो है प्रयोग करने का प्रयास किया था।
वैज्ञानिक भौतिकवाद के द्वारा हॉब्स अपने दर्शन और विचारों को वैज्ञानिक रूप देने का प्रयास किया और भौतिक विज्ञान में होने वाली पद्धति को मानवीय और सामाजिक विज्ञानों में लागू करने का प्रयास किया। इसी कारण एक विचारक हैं सेबाइन। सेबाइन कहते हैं कि हॉब्स के विचारों पर सर्वाधिक ज्यामिति और यांत्रिकी का प्रभाव रहा था। दूसरा, हॉब्स पर डेकार्ट का बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा है। डेकार्ट एक विचारक हैं जो कि वैज्ञानिक पद्धति के प्रणेता माने जाते हैं। तो हॉब्स पर डेकार्ट का भी बड़ा गहरा प्रभाव रहा है और वैज्ञानिक पद्धति में सुव्यवस्थित, क्रमबद्ध और सुसंगठित ज्ञान की बात की जाती है। तो इसी क्रमबद्धता और वैज्ञानिकता के आधार पर हॉब्स मानता है कि भौतिक विज्ञानों की भांति सामाजिक विज्ञानों की एक निश्चित पद्धति और प्रणाली होनी चाहिए और इसका मूल ये है कि तथ्यों का जो परीक्षण है वो निष्पक्षता से किया जाए और उसका मूल्यांकन उसी आधार पे हो और अंत में उसी के आधार पे जो परीक्षण है, जो हमारे तथ्य हैं और जो उनका परीक्षण है, उनके आधार पर किसी निष्कर्ष पर पहुंचा जाए और यही वैज्ञानिक पद्धति है। इसी का अनुसरण हॉब्स ने अपने विचार और चिंतन में किया है। तीसरा जो उसके ऊपर हॉब्स के ऊपर विचारों पर, हॉब्स के विचारों पे जो प्रभाव था वो ज्यामिति का था। ज्यामिति और जो यांत्रिकी था सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रभाव उस पर पड़ा था। तो ज्यामिति का प्रभाव कब पड़ा? तो यूरोप में अपने शिष्य विलियम कैवेंडिश के साथ शैक्षिक भ्रमण के समय हॉब्स को यूक्लिड की ज्यामिति या ज्योमेट्री पढ़ने का अवसर मिला और उसे ज्यामिति से प्रेम हो गया। ज्यामिति का आकर्षण उसके लिए उस विषय के कारण नहीं था जितना कि उस सुदृढ़ प्रमाण पद्धति के कारण जो कि उसमें प्रयोग की जाती थी। यानी ज्यामिति में जो पद्धति प्रयोग की जाती थी उसके कारण हॉब्स का लगाव ज्यामिति से था और ज्यामिति से प्रभावित होने के कारण उसने अपनी पद्धति को राजनीतिक और मनोवैज्ञानिक क्षेत्र में प्रयोग किया और उसमें वो काफ़ी हद तक सफल भी रहा और काफ़ी हद तक उसकी आलोचना भी की जाती है कि राजनीति और मनोविज्ञान जो है वो समाज विज्ञान है, इनमें भौतिक विज्ञानों की भांति इस तरह से तर्क परीक्षण नहीं किए जा सकते हैं और न ही क्रमबद्ध निष्कर्ष निकाले जाते हैं। चौथा जो प्रभाव रहा हॉब्स पर, तो हॉब्स की विचारधारा पर इंग्लैंड के गृह युद्ध और उस समय घटित क्रूर और हिंसक घटनाओं का बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा। तो जो उसका काल था उस समय इंग्लैंड में आर्मेडा का युद्ध हुआ था। उसके अलावा 1688 का जो गौरवपूर्ण क्रांति या रक्तहीन क्रांति हुई थी, गृह युद्ध की घटनाएं थीं, वो सारी चीज़ें उसने उस पे जो है बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा था हॉब्स हॉब्स पर। और गृह युद्ध के समय इंग्लैंड में जो स्थिति थी उसका भी प्रभाव पड़ा था हॉब्स के ऊपर। गृह युद्ध के समय इंग्लैंड में अनिश्चितता, असुरक्षा और भय का वातावरण था। सरकार कारगर और प्रभावी नहीं थी। राजा की जो शक्ति थी उसको सभी ओर से चेतावनी दी जा रही थी।
साथ ही इंग्लैंड में जो चर्च था उसकी स्थिति के संबंध में भी गहरा असंतोष था, क्योंकि चर्च अपने को राजा से ऊपर समझता था। रूढ़िवादी इंग्लैंड ने सरेआम अपने राजा का वध कर दिया था और क्रामवेल के नेतृत्व में एक गणतंत्र शासन को अपनाया गया था, लेकिन यह प्रयोग पूरी तरह से सफल नहीं हो पाया था। पुनः रेस्टोरेशन के बाद राजतंत्र की स्थापना हुई और राजतंत्र और भी निरंकुश हो गया था। हॉब्स ने ये सारा आवेशजनक नाटक अपनी आंखों से देखा था। हॉब्स के ही समय में ये सारी घटनाएं इंग्लैंड में हुई थीं और उसने ये सारी घटनाएं अपनी आंखों से देखी थीं, जिसका उसके जीवन और विचारों पर गहरा प्रभाव पड़ा था। असुरक्षा और भय के कारण, ये जो असुरक्षा था उसके कारण लोगों में भय व्याप्त था और इस कारण लोग स्वार्थ अपने हित के बारे में सोचने लगे और भय और स्वार्थ के कारण ही वो मानव प्रकृति जो विकसित हुई है उसने अपने समझौतावादी सिद्धांत की पुष्टि में जिस मानव प्रकृति की बात की है वो कहता है कि चारों तरफ असुरक्षा और भय का वातावरण था, इससे मनुष्य में स्वार्थ की प्रवृत्तियां हावी हो गई थीं और भय और स्वार्थ के मिश्रण से ही मानव प्रकृति का निर्माण हुआ है। ऐसा हॉब्स ने अपने विचारों में कहा है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। अगला जो प्रभाव और कारण रहा है हॉब्स पर, उसका मानना था कि व्यापार और जो आर्थिक विकास होता है उसके लिए शांति एक बहुत बड़ी आवश्यकता और शर्त है। कोई भी समाज तभी आर्थिक विकास कर सकता है जब वहाँ पर शांति और व्यवस्था हो और राज्य में एक निश्चित और पूर्ण सत्ता हो। लेकिन तत्कालीन इंग्लैंड में न तो शांति व्यवस्था थी और न ही एक पूर्ण सत्ताधारी शासक की शासक ही था वहाँ पर। इसलिए जो शक्ति थी उसके अनेक दावेदार थे और इस कारण यहाँ पर अव्यवस्था, अशांति और अराजकता की स्थिति हो गई थी। इसी कारण विकास, आर्थिक हितों की पूर्ति के लिए एक एकीकृत सर्वोच्च और निरंकुश राज्य की स्थापना पूर्व शर्त बन गई थी और इसी कारण हॉब्स ने अपने विचारों में या उसके विचारों का जो चरम बिंदु लेवायथन के रूप में आता है उसमें एक निरंकुश राजतंत्र की स्थापना की वकालत उसने की है। निष्कर्ष रूप में देख सकते हैं दोस्तों कि थॉमस हॉब्स पर अनेक घटनाओं और कारकों का प्रभाव पड़ा था, जिसके कारण उसकी पृष्ठभूमि और विचार पद्धति का निर्माण हुआ। नवीन वैज्ञानिक खोजों, गणित, ज्यामिति, भौतिकी और यांत्रिकी का उसके दर्शन और विचारों पर गहरा प्रभाव पड़ा था और इन्हीं के आधार पर हॉब्स ने अपने राजदर्शन का निर्माण भी किया था। हॉब्स का मानना है कि संसार में पदार्थ के अतिरिक्त कुछ भी सत्य नहीं है। आध्यात्मिक सत्ता को उसने काल्पनिक माना है और पदार्थ को सर्वोच्च स्थान देता है और अपने वैज्ञानिक पद्धति के आधार पर उसने मनोविज्ञान और मानव स्वभाव का विश्लेषण किया और उसके आधार पर ही वो अपने निष्कर्ष निकालता है।
तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें हमने देखा हॉब्स का जीवन, उसकी परिस्थितियाँ और उसके विचारों पर किन किन विचारकों, विचारों, कारकों और परिस्थितियों का प्रभाव पड़ा था। आगे हम हॉब्स के समझौतावादी सिद्धांत के प्रमुख बिंदु जो हैं, मानव स्वभाव, प्राकृतिक अवस्था, इन सब के बारे में भी देखेंगे। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, धन्यवाद।